प्रप्रव बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने ही चैनल एश्ट्रो गुरुजी में मित्रो यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकान को अवश्य दबाएं जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे आप नित्तिका राशी फल नई नई ग्यानवर्धक जानकरिया हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें तो मित्रो आज आपको हम बताने जा रहें देनिक राशी फल दिनांकर 30 जुलाई 2019 मंगलवार के दिन का तो आज का दिन जो है बारा में से नो राशी वालों के लिए खास रहेगा अन्य राशी वालों को आज थोड़ा सा सतर करहना होगा तो आज स्रावन मास कुरश्ण पक्ष की 33 तिति है मंगलवार का दिन है तो आज भगवान रुद्र के 11 अवतार हनुमान जी महराज का दिन है आज के दिन हनुमान जी महराज की विशेश पूजा अर्चना करने से दुख संकटों से हमको मुक्ती मिलती है तो आज दिन की सुरवाद आदरा नक्षत्र से होगी हरशन नाम का सुबयोग आज रहेगा मिथुन राशी में आज चंदरमा का संचरन रहेगा तो आज शुब ग्रहों के प्रवाव के कारण आज 12 में से नो राशी वालों के लिए दिन खास रहने वाला है अन्य राशी वालों को आज मिस्रित परिणामों की प्राप्ती होगी तो आज नो राशियों में आज है मेश, वरशब, मिथुन, करक, सिम्व, कन्या, मकर, कुम्भ और मीन राशी वाले लोग इन लोगों को आज विशेस फायदा मिल सकता है अन्य राशी वालों के लिए आ नेशराशी वालों के लिए आज शुब परिणाम इस प्रकार से रहेंगे कि आज के समय आपके रुके हुए कारियों में गती आ सकती हैं साथ ये आपको सत्रू संबंदित परेसानियों से निजाद मिलने के योग हैं आज होने वाली यात्रा ही जो है आपके लिए काफी दोत्री हो सकती है आज खर्च पर थोड़ा सा नियंतरन आप रखे तो अच्छा रहेगा आज सुख सुविधाओं में आपके कमी आपको करना पड़ सकती है आज केरियर की दृष्टी से दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज विवसाई से मिलने वाला लाब आपकी संपत्ती से कुछ उमीद आप लगाए वेटे हैं तो आज आपको उसमें कुछ अवरोध बाधाएं खड़ी हो सकती है आज धेरे पुरवक आपको काम करना चाहिए तो बड़ा ही अच्छा रहेगा स्वास्त की दृष्टी से दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज मानसिक तो अधिक सदिक करेंगे तो आपको विशेश लाब की प्राप्ती होगी अगली राशी है व्रशब व्रशब राशी वालों के लिए आज शुप परिणाम इस प्रकार से रहेंगे कि संतान के प्रती आपकी चिंताएं आज कम हो सकती है जो लोग कामकाच के लिहाज से पिछले कोई समय से बाहर या दूर यात्रा पर जाना चाहते हैं उनके इच्छाएं पूरी हो सकती है रुके हुए कारियों को पूरा करने के लिए आज का दिन अनुकूल रहेगा आज आपको अशुप परिणाम इस परकार से मिल सकते हैं कि आपके लिए परिशानिया आज बढ़ स है तो इसके लिए आपको धन की कमी महसूस हो सकती है तो आज सावधानी पुर्वक आपने काम को आपको करना चाहिए तो बहतर रहेगा आज व्यवसाई की दरश्टी से दिन इस परकार से रहेगा कि सिक्छा के छेतर से जुड़े लोगों के लिए समय काफी अनुकूल कहा जा सकता है आज आपको घबराने की बिल्कूल आवश्वक्ता नहीं है क्योंकि आर्थिक तोर पर ग्रोहों की स्तिती आज आपको लाभ प्राप्त करवा सकती है आज सिक्छा के मामले में समय आपके लिए काफी अनुकूल रहेगा स्वास्त की दरश्टी से दिन इस परकार से रहेगा कि आज रोगों से आपको छुटकारा मिल सकता है फिर भी अपनी दिन चरिया को आप संयमित रखे तो बहतर रहेगा आज आपका भाग्यशाली अंक आठ है शुब रंग आपका हरा रंग है हरे रंग का प्रयोका आपकारी छित्र में अधिक से अधिक करते हैं त बहुमी भवन प्रापर्टी शेयर मार्केट आदी में निवेस करना आपके लिए काफी लापकारी आज हो सकता है आज के समय स्वयम को आप भाग्यशाली समझें आपको भाग्य का साथ भी आज मिल सकता है आज माता के स्वास्त को लेकर यादि पिछले कुछ समय से आप प सकते हैं विद्यार्ति वा सिक्छा के चेत्र से जुड़े जातों के लिए कठिनाई वाला समय हो सकता है आपको संगर्श भी करना पड़ सकता है कुल मिला करके आज का दिन उतार चड़ाव भरा दिन आपके लिए वितित हो सकता है व्यवसाय की दरश्टी से दिन इस प्रक से रहेगा कि आज सारीरिक तोर पर आप कमजोरी महसूस कर सकते हैं इसलिए आज खान पान पर नियंतरन रखें स्वास्त का ध्यान रखें तो बहतर रहेगा आज आपका भाग्यशाली अंकचार है शुबरंग आपका केशरिया रंग है केशरिया रंग का प्रयोक कारेचित आप अपने विरोधियों को परास्त करने में काफी समर्थ रहेंगे। स्वयम की सेहत भी आज बेहतर बनी रहेगी। नोकरी विवसाय आदि में उन्नती के योग आपके लिए बन रहे हैं। आप जिस किसी भी छेतर में कारी कर रहे हूं आपको सफलता के योग आज बन रहें। आज आप परिवार में सामंजी से बना करके रखेंगे तो दिन आपके लिए काफी अनुकूल रहेगा। आज आपको अशुप परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि लक्ष प्राप्ति के लिए आपको कड़ी महनत करना पड़ेगी जितना संबहो व्यर्थ के विवादों से दूरी बनाए रखें तो बहतर रहेगा। आज किसी भी विवाद में आप नहीं उलजें प्रती इस परदियों के मुह नहीं लगे तो बहतर रहेगा। स्वास्त की द्रश्टी से दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज आप स्वयम को तरोताजा महसूस करेंगे। आपकी महनत को दर्ज किया जा सकता है। यानि ऐसा कह सकते हैं कि कारेश्टल पर आपकी अहमियत आज समझी जाएगी आपको महत्तु भी मिल पाएगा। आपको भी अच्छे वा बुरे लोगों को पहचान करने का अवसर आज मिल पाएगा। आज भागी का साथ आपको प्रबल मिल पाएगा। यानि सितारों का साथ आज आपको मिलेगा जिसे कारेश्टल में आप सफल भी आज रहेंगे। आज आपको अशुप परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज भागी के भरोसे ही आप नहीं बेटें। कर्म पर भी विश्वास रखें तो आपको सफलता मिलेगी। केरियर की दरिष्टी से दिन इस प्रकार से हो सकता है कि इस समय आप कारी को लेकर ज्यादा ही उत्साहित रहेंगे। भागय का साथ भी आज आपको पूरा मिलेबा यदि सांती के साथ कोई खटपट चल रही हो तो आज देव गुरु ब्रहस पती की करपा से आपका विवाद दूर हो जाएगा। इस समय व्यवसाही वर्ग को जातकों के लिए लाब की प्राप्ति के प्रबल योग हैं यदि व्यापार व्यवसाही आदि आप करते हैं तो उसमें विशे मुनाफ़ा आज आपको मिल सकता है। आज स्वास्थ की दरश्टी से दिन इस प्रकार से रहेगा कि स्वास्थ आज आपका विशे उत्तम रहने वाला है। फिर भी आज आपको खान पान पर थोड़ा सा नियंतरन रखना चाहिए तो बहतर रहेगा। यदि पिछले कोश समय से भूमी भवन प्रापर्टी आदी खरने का विचार यदि आप कर रहे हैं तो आज आपको उसमें सफलता मिलने के योग हैं। इस समय आप अपने प्रतिद्यंदियों को मात दे पाएंगे। आज आपके गुप्त सत्रू आप पर हावी नहीं हो पा आज वानी पर थोड़ा सा नियंतरन आप बनाए रखें। व्यवसाय में लाप के अवसरों में कमी आपको महसूस हो सकती है। आपके जीवनसान्ती के स्वास्त को लेकर आज आपकी चिंता बढ़ सकती है। बच्चों की सेहत को लेकर थोड़ी चिंताएं आपकी खड़ी हो सकती है। अग्ले राशी है तुला तुला राशी वालों के लिए आज़ शुब परिणाम इस प्रकार से रहेंगे। कि इस समय आपके पलडे को भारी कहा जा सकता है यदि पिछले कुछ समय से आपकी सेहत में गिरावट है तो इस समय आपको रहत महसूस होगी सांती व्यावसाई तोर पर आप अपने प्रतिदंदियों पर हावी रहेंगे आज आपके प्रतिदंदी आपका कुछ बिगाड नहीं पाएंगे किसी शुब कारे में धन खर्च होने के आसार रहेंगे जो आपके लिए मानसिक सांती प्रदान करेगा आज आपको अशुब परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि पूर्व में निवेशित धन से भी आपको लाब मिल सकता है आपको अपेक्चित लाब यदि कम भी मिले तो धेरे रखें आपको हाला कि इस्तिती के अनुकूल रहने के अवशकता रहेगी जैसी परिस्तिती हो उसके अनुकूल अपने आपको बनाए रखें तो आपके लिए अच्छा रहेगा व्यवसाई की दरश्टी से दिन इस प्रकार से रहे व्यवसाई जातकों को इस समय हानी का सामना करना पड़ सकता है यदि किसी परियोजना में पेसा लगाने के आपकी इच्छा है तो कुछ समय तक आपको इंतजार करना चाहिए फिलहाल समय आपके लिए अनुकूल नहीं कहा जा सकता है यह समय आपके लिए हितकर नहीं रहेगा इसलिए कहीं भी आपको निवेस करने से बचना चाहिए आज स्वास्थ की दरश्टी से आज दिन इस प्रकार से रहेगा कि स्वास्थ आज आपका उत्तम रहने की आज आशा की जा सकती है फिर भी आप अपने स्वास्थ को ध्यान रखें तो अच्छा रहेगा आज आपका भागिशाली अंक एक है, सुबरंग आपका आस्मानी रंग है, आस्मानी रंग का प्रियोकार इशेतर में आप अधिक सदिक करेंगे, तो आपको विशेशल आपकी प्राप्ति होगी अगली राशी है व्रश्चिक, व्रश्चिक राशी वालों के लिए आज अशुप परिणाम इस प्रकार से रहेंगे, कि सत्रों, विपक्षियों, प्रतीस परदियों पर आपका रुतबा कायम रहने के आज ज्यादा संभावना रहेंगी, उन्हें पचाडने में आज आप का प्रकार से मिल सकते हैं, कि इस समय धन निवेश करने से आपको लाब मिल सकते हैं, साथ ही यदि संभव हो, आवेश में या जल्दबाजी में कोई निरने आप नहीं लें, अपनी अकरामक्ता और सकारत्मक्ता उपियोग करना आपके लिए फाइदमन रहेगा, दामपत्ती इवन में सांती से आपका मन मुटाव हो सकता है, इसलिए सतरकता पुरव को व्यभाहर करें, सारेरिक व्याधी वेदना आदि का भई होने के संकेता आज रह सकते हैं, आज केरियर की दरश्टी से दिन इस प्रकार से रहेगा, कि यह समय आपके अतीत के अनुभव से सीखने का समय रहेगा, इस समय यदि किसी परियोजना, नई कमपनी निवेस करने का यदि आपका विचार है, तो सोच विचार करके निवेस करें, निवेस करना भी बहतर रहेगा, कारे छेतर में भी यह समय आपके लिए वेसे उन्नती दायक हो सकता है, आज स्वास्त की दरश्टी अगली राशी है धनू, धनू राशी वालोकर शुबू परिणाम आज इस प्रकार से मिल सकते हैं, कि इस समय आप अपने प्रती दंदियों पर हावी रहेंगे, यदि कुछ नया करने का विचार बन रहा है आपका, फिर नई नोकरी आदी की तला से तो भागय का साथ आपको म करने के आपकी इच्छा है, तो कहीं भी निवेस आप कर सकते हैं, आपको अशुब परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं, इस समय आपके खर्चों में बढ़ोतरी होने के आशार रहेंगे, इस समय आपको अपने कारियों में बाधाओं का सामना भी करना पड़ सकता है, आप समय कारी छेत्र में नई उचाईयों को चुनने का यह समय कहा जा सकता है। किसी नए कारी की सुरवात आप कर सकते हैं, कोई नई सामगरिय आज आपको मिल सकती है, आजनका भागिं scratched बनाई रखें, तो दिन आपके लिए अच्छा रहेगा। आज आपका भाग गिशाली अंकच्छे है, शुब रंग आपका पीला रंग है, पीले रंग का प्रयोग कारी छेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे, तो आपको विशेश लापकी प्राप्ती होगी, अगले राशी है मकर, मकर राशी वालों को आज शुब परिणाम इस प अभी रहेंगे, भाग का पूरा सहयोग आज आपको मिल सकता है, आज आपको अशुब परिणाम इस परकार से मिल सकते हैं, कि इस समय अनुची तथ्वा जोखिम के कारियों में धन खर्चे आपका हो सकता है, इसलिए आपको सतर कर रहना चाहिए, आज अपेक्छा से कम धन लाब मिलने के संकेत हैं, अग्यात सत्रू आज आपको परिशान करने का प्रयत्न कर सकते हैं, कुल मिला करके आपको आज सलाह यह है कि आज आपको गुप्त सत्रों से सावधान रहना चाहिए, वरना आपके कारे में किसी प्रकार का अवरोध उत्पन न हो सकता है, आज केर प्रयोग कारी छेत्र में आप सफल रहेंगे। प्रयोग कारी छेत्र में आपको नई जिम्मेदारियां मिल सकती है। इसलिए आज परिवार में थोड़ा सा सामंज से बना करके चलें तो बहतर रहेगा। आज केरियर की दरश्टी से दिन इस प्रकार से रहेगा। इसलिए खान पान पर नियंतर नाप बनाए रखें तो बहुत ही अच्छा रहेगा। भग्यशाली अंक आठ है। शुब रंग आपका बादामी रंग है। बादामी रंग का प्रयोग आप कारिशेतर में अधिक से अधिक करते हैं तो आपको विशेश लाब की प्राप्ती होगी। अगले राशी है मीन, मीन राशी वालों को आज शुब प्रिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि पदोन्ती की संभावना आपके लिए आज ज्यादा बन रही है। इस समय आपकी बचत राशी प्रभावित हो सकती हैं, खर्च बढ़ने के आसार ज्यादा रहेंगे, छोटी छोटी यात्राओं की योग बन रहे हैं, लाब प्राप्ती की जो अवसर हैं, आपको दिखाई दे रहते हैं, उनमें अच्छारक कोई बाधाएं आपको उत्पन हो सकती हैं, आज केरियर की दरश्टी से दिन इस प्रकार से रहेगा कि कामकाजी जीवन में आपको परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है, यह समय सिक्षा के छेतर से जुड़े लोगों के लिए काफी अच्छा रहने वाला है, कारे छेतर में भी नाम वब आप प्राप्त कर पाएंगे, यानि आपको कारे छेतर में यश्की भी प्राप्ती हो सकती है, आज स्वास्त की दरश्टी से दिन इस प्रकार से रहेगा, कि आज मानसिक तनाव आपको उत्पन्न होगा, जिससे सारेरिक स्वास्त पर बुरा असर पड़ सकता है, इसलिए आ आपके लिए अनुकूल रहेगा, आज आपका भागिशाली अंक दो है, सुबरंग आपका गोल्डन कलर है, गोल्डन कलर का प्रयोग अपने कारे छेतर में आप अधिक से अधिक करते हैं, तो आपको विशेश लापकी प्राप्ती होगी, तो मित्रो आसा करता हूं कि आपक पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक वशेयर अवश्य करिए, धर्न्यवाद जैश्री करश्ण में त्रो फिर मिलेंगे